हेलो फ्रेंड्स कैसे हो आप सब आशाग और तीज वस्त ओगे अच्छ होगे मज़े में होंगे और पॉजिटिव कर रहे होंगे आपको हमेशे पॉजिटिव फील करना है क्योंकि एक पॉजिव शणप के लाइप में सोगुना पॉजिटिविट अचाप करता है और आज के इसमें हम देखेंगे आपकी लौ लाइफ में करन्ट में क्या चल रहा है आपके परशन की अप के लिए इसकर कि प्रसंड कि अब से क्या बात करना चाहते हैं इनका नेक्स चेक्शन अपके लिए कब तक आ सकता है आपके इस रिस्ते का फाइनल फ्यूचर क्या हो सकता है वह देख नंबर पोर्ट से पर मेसेज कर सकते हैं, वहाँ पर आपको डिटेस्स मिल जाएगी, कॉल के से बूक करने, ठीक है, गाड़ करें यूर्स, मेरी यूर्स की लव लाइफ में, करंट में क्या चल रहा है, इनके लाइफ की करंट सिचुएशन क्या है, आपके लाइफ की कर इनके पार्टनर की करंट फीलिंग्स मेरी यूर्स के लिए, क्या है करंट फीलिंग्स, कंसाइसनेस, गाइड़न्स, न्यू विजन, ये इस वक मेरी यूर्स से क्या बात करना चाहते हैं, ये इस वक मेरी यूर्स से क्या बात करना चाहते हैं, आपसे बात करना चाहते हैं, ओके इनके रिस्ते में येर फ्यूचर क्या हो सकता है और इनका नेक्स ट्रेक्शन कब तक आ सकता है येर फ्यूचर नेक्स ट्रेक्शन ठीक है यहां पर रख दिया हमने इस रिस्ते का फाइनल फ्यूचर क्या हो सकता है ये जो भी एनर्जिस आई है इस एनर्जिस में इस रि में आप दोनों इस रिष्टे में एबेंडन्स को मैनिफेश कर रहे हो ठीक है आपके परसन जैमेन लिब्राइबरेस मितुन तुलाकूम राशी और स्वर्गो कप्रिकों वर्षप कन्या मकर राशी एरिल्योश अजटेस में सिंग धनु राशी के हो सकते हैं आपके परसन के बड़ेट में हो सकता है तो इस रिष्टे में आप दोनों ही मुझे बहुत ज़्याद ड्रीमिंग वाले इनर्जिस में दिखाई दे रहे हो जैसे कि बस इलुजन्स चल रहे हैं सब कुछ अच्छा होगा रिस्ता स्टार्ट होगा परसन वापस आएगा रिव को चेंज नहीं कर पा रहे हैं ठीके रिसेप्टीविटी है जो भी सीचुएशन बनी यह जो भी नो कॉंटक बना है जो भी third party obstacles बने हैं, आप दोनों नहीं इस situation को स्विकार कर लिया है, ठीक है, दील तो बहुत है, एक दुसरे के साथ रहने का long life तक, मरते दम तक एक दुसरे के साथ रहने की इच्छा है, एक दुसरे के साथ soulmate connection फील होता है, लगता है कि no contact आया है, बात्चित भी नहीं हो रह पा रहे हूं, तब्यात खराब है, दोनों की health खराब है, हो सकता है कि आपकी health थोड़ी सी ज्यादा खराब है, क्योंकि आप मुझे stress में ज्यादा दिखाए दे रहे हो, ठीक है, आपके person जैसे देसे अपने आपको समा लिया है, लेकिन फिर भी a person आपको miserable ज्यादा करते है ठीक है, missing energies है, हो सकता है कि ये person आपसे थोड़ा बहुत बात करने की कोशिश भी कर रहे है, आपको माराने की कोशिश कर रहे है, और जो कि मतलब आपसे चाहा रहे है, current energies में की, ये जो भी situation है, ऐसी situation में, आप प्लीज इनको समझने की कोशिश करो, और इनको support करो, ठीक है, नहीं तो फिर ये अपने जिन्दगी में ग्रो भी नहीं कर पा रहे है, इनको भी बहुत ज़्यदा चोटी-चोटी बातों पर रो ना आ रहा है, ठीक है, तो आप दोनों current energies में, दोनों को ये feel होता है कि आपका past life connection है, ठीक है, और दिल से शादी करना चाहते हो, लेकिन ये energies आप change नहीं कर पा रहे हो, जो भी no contact situation है, ठीक है, और दोनों को ही missing energies है, even इनके घरवाले, even इनके घरवालोने तो जो कि आपको directly मना कर दिया है, शादी के लिए, कि चाहिए जो हो जाए लेकिन आपका और इनका शादी नहीं हो सकता, ठीक है, आप इस person के लिए अच्छे हो, even अगर आप कुछ भी कहने के लिए जाते हो, तो आपको directly कुछ गलत सलत बोलकर आपकी जबान बंद कर दी जाते है, even current energies में आपके person भी आपको ऐसा है behavior दे रहे है, ठीक है, तो इस behavior का आपको मतलब समझ भी नहीं आता, क्योंकि प्यार है, और जो कि ये भी आपको भू ठीक है, तो current energies में आपके पास भी options नहीं है, और ना है आपके person के पास option है, कि आप इस situation को खुदो कर कुछ चेंज कर सको, ठीक है, तो आपने स्विकार कर लिया है, और बहुत ज़दा मतलब की future को लेकर सब अच्छा होगा, सब सही होगा, भगवान मदद करेगा, divine का आपको कही न कही यकीन है, ठीक है, तो यह रिस्ते की current situation है, एक यहाँ पर यह भी निकलता है, कि chances बहुत strong है, आपके person का current में किसी के साथ engagement हुआ है, और शायदे शादी के बारे में सोच रहे है, और बहुत जल्दी इनका शादी होने वाला है, तो आप यह situation भी change नहीं कर आपको लगता है कि आपने बहुत कोशिच कर ली है, लेकिन आप यह situation को change नहीं कर पाए, ठीक है, यह person का भी शादी होने वाला है, जो सोच कर भी आपका depression बढ़ रहा है, कि आपके person कास आपके लिए थोड़े से efforts लगाते, तो यह आपके होते ही, आप दोनों की शादी होत है, तो अगर यह energy is current में आपके रिष्टे की है, आपके person की current feelings की बात करो तो यह person 100% किसी से guidance ले रहे है, इस रिष्टे में आपके पास आने के लिए, आपके साथ शादी करने के लिए, आपके जिंदेगे में एंटर करने के लिए, और यह जो भी situation है current में उसको change करने के ल है, ठीक है, आपको लग रहे है कि शायद सब कुछ खतम हो गया है, लेकिन आपके person को नहीं लग रहा है, आपके person ने situation को स्विकार किया ज़रूर है, लेकिन यह इस situation को change करने के लिए, ठीक है, इस person ने कुछ सोच कर रखा है, यह आप से communicate भी करेंगे, रिस्ता फिर से start भी तो तुझे इसके आलावा कोई option है ही नहीं, कोई तुझे प्यार नहीं करेगा, इवन तुझे जिन्दगी बर प्यार के लिए तरसेगा, और अगर तुझे ऐसे negative energies को जीना नहीं है, इनका दिल इनको चिक चिक कर बताता है, कि अगर आपको नहीं अपनाएंगे, यह person जिन को अच्छे से जी पाते हैं, अपने काम को अच्छे से कर पाते हैं, मोटिवेट फील कर पाते हैं, इनका दीन बहुत जदा अच्छा जाता है, और यह तभी पॉसिविल है जब आप इनकी life में होते हो, ठीक है, तो इस person अपना ही दिमा कुछ लगा कर रखा है, कि यह future में अगले 8 डिन पुछ लोगों को अगले 8 घंडे अटों में मेसेज आएगा ठीक है, आठ घंटे आट दिन और बहुत डिले हुआत्पे, इस रिस्ते में फिर से न्यू वीजे आया है, एक फ्रेस्टा फोने वाला है, ठीक है, इस वड़ आप से क्या बात करना चाहते है, क्य आपको कहीं पर घूमने लिखे जाएंगे, आपको कोई गिफ्ट देंगे, आपको एक खुश करेंगे परसंट, ठीक है, हैंग मैन आया है, यह हंडेड परसंट आपको कहे रहे कि आपको बहुत जल्दी गुड न्यूस देने वाले हैं, बस इस फुत आपको कुछ कहे नहीं स जाएगा, और एक्ष्यम में होगा जो की सेलिब्रेशन, ठीक है, इस रिस्ते में नियर फ्यूचर क्या हो सकता है, और इनका नेक्स टेक्शन कब तक आ सकता है, वैसे तो मैंने बता दिया, इनका नेक्स टेक्शन आपको अगले दो हफ्तों में आने वाला है, ठीक है, आठ गहंटे, आठ दिन, बहुत डिले हुआ, तो आश अपते, फिर भी जो कार्ड हमने निकाला है, हम उससे चेक कर लेते हैं, यह पर भी सेम कार्ड आया है, ठीक है, इंटेंसिटी है, यह परसंद इंटेंसली बहुत जदा कोशिश करेंगे, जल्दी आपकी जिंदगी में एं इस रिस्ते का final future, participation, yes, death with rebirth आया है, तो final future में 100% आप दोनों का transformation complete हो जाएगा, बहुत जदा negative energies को face करके, करके, finally आप दोनों को रास्ता दिखाए देगा, कि जहाँ पर आपके रिस्ते का फिर से rebirth होगा, participation होगा, celebration होगे, बहुत सारी खुशे आपकी जिंदगी में ठीक है, तो final future तो claim करना बनता है, भले current energies में negativity है, लेकिन future अपका अच्छा है, ठीक है, तो जो भी energies आई है, एसी energies में हम आपके लिए angel guidance देख लेते हैं, एंजिल गाइडन्स आई गड करिये इंवर से जो भी energies आई है, ऐसी energies में में mesures के लिए angel guidance क्या है, ऐसी energies में में mirrors के लिए angel guidance क्या है, angel guidance ऐसी energies में. Angel guidance, big happy changes. आपको angels भी कहरें हैं current पे, remain positive, positive रहों कि reading भी positive है, टीक है? Current में आपके रिस्ते में negative energies हैं लेकर आपके person आपको लेकर positive है, और अपका future भी positive है. Angels भी कहरें ही कि आपको positive हैना, remain positive, big happy changes आपके जिन्दगी में आएंगे, बहुत जलदी आएंगे, टीक है? बॉटम में यहां पे भी अबंडन से तो बहुत ज़्यदा पॉजिटिव एनर्जिस को आप मैनिफेश्ट कर रहे हो ठीक है तो यस यही रिडिंग अगर रिडिंग रहे जोंट ही वीडियो को लाइक कर दीजिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए अगर आपको आपकी पर बेव तो के लीन बाइब बाइब